नमस्कार दोस्तों, आज हम सभी बात करेंगे कि कैसे ला सकते हैं आप UPPCL executive assistant exam में 55 में से 55 मार्क्स हिंदी विषय में। क्योंकि बच्चों पूरे मार्क्स क्या होते हैं, पूरे मार्क्स आपके होंगे इस एग्जाम में 180 और आपकी हिंदी कितने मार्क्स की पूछी जाएगी, हिंदी पूछी जाएगी 55 मार्क्स की। तो हमें क्या करना है, बाकी विषय तो ठीक है, लेकिन सबसे पहले हमें पकड़ बनानी है हिंदी विषय में। हिंदी विषय में हम पूर्णतः ला सकते हैं 55 में से 55 मार्क्स। आज हम छोटा सा डिस्कशन करेंगे इसी पे ही कि कैसे पॉसिबल है आपका 55 में से 55 मार्क्स लेके आना हिंदी विषय में। हमने क्या किया, हमने अभी तक एक छोटा सा खाका तैयार किया है आपके लिए कि हिंदी विषय जो पूछा जाता है UPPCL के एग्जाम में हिंदी व्याकरण का, उसमें जो 55 प्रश्न आते हैं उनको थोड़ा सा हमने सरलतम बनाया। सबसे पहले जो आपका विषय है उससे लेकर प्रत्येक से दो से तीन, दो से तीन प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कुल अंक जो आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, कुल अंक, कुल प्रश्न 180 होंगे। 180 प्रश्न 180 अंक के, उसमें से भी आपके नकारात्मक अंक है 0.25। अगर आप चार में से एक प्रश्न गलत करते हैं तो आपके एक नंबर कट जाएंगे। तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि ये गलती बिल्कुल ना करें कि अगर आपको प्रश्न बिल्कुल नहीं आता है, आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि उसका उत्तर क्या हो सकता है, तो वो प्रश्न आप छोड़ सकते हैं। संभावना है उस प्रश्न को छोड़ने की। लेकिन अगर आपको थोड़ी सी भी उम्मीद है, अगर आपको थोड़ा सा लग रहा है कि नहीं आप दो ऑप्शन में कंफ्यूज होते हैं, तो थोड़ा सा आप रिस्क ले सकते हैं। इसलिए हिंदी विषय में आप क्या करें, हिंदी विषय में प्रश्न लें, प्रश्न को बार बार पढ़ें। बार बार पढ़ने से क्या होगा, अगर प्रश्न आपको थोड़ा सा भी अनजाना लग रहा है, बार बार पढ़ने से आप खुद कमियां बता सकते हैं कि प्रश्न जो पूछता है कि निम्नलिखित शब्द में कौन सी संधि हो सकती है या निम्नलिखित वाक्य में कौन सी अशुद्धियां हैं, आपको पढ़ने से ही पता चल जाएगा। भले ही आपने व्याकरण कम पढ़ी हो, उस विषय पर आपकी कमांड कम हो, लेकिन पढ़ने से क्या होगा, पढ़ने से आपको पता चलेगा। क्योंकि हिंदी क्या है, हिंदी हमारी मातृभाषा है। हम क्या करते हैं, व्यवहार इसी भाषा में करते हैं। अगर आपकी गलतियां होती हैं, गलतियां पकड़ना यहाँ पर बहुत आसान है। हम क्या कर रहे हैं, हम क्लासेस ले रहे हैं लगातार, जो आपका पूरा सिलेबस है हिंदी का उस पर हमारी डिटेल की क्लास चल रही है। अभी हम लगभग 60 दिन का खाका लेकर चलते हैं कि हमें क्या करना है, हमें अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है 60 दिन के अंदर अंदर। उसके साथ साथ हम एमसीक्यू करेंगे, पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे और बार बार कोशिश करेंगे प्रश्नों को समझने की, किसके माध्यम से, डिटेल्स के माध्यम से, ताकि हमसे गलतियां ना हो। इसमें भी जो आपका विषय है उसको हम दो भाग में विभाजित कर सकते हैं। एक जो कि थोड़ी सी कठिन व्याकरण वाले टॉपिक्स हो जाते हैं, दूसरा थोड़े से सरल टॉपिक वाले। देखेंगे कैसे हम कठिन को पहले साइड कर लेते हैं और उसके बाद हम चर्चा करेंगे कौन-कौन से विषय हैं जो आपके सरल हैं। कठिन विषय आप मान सकते हैं संधि को, समास को और युग्म शब्द को। थोड़ा सा हमें कहाँ कहाँ और डर लगता है, वाच्य में, क्रिया में। ये शब्द थोड़े थोड़े आपको कंफ्यूज करेंगे, इनसे आए हुए प्रश्न आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। इन पर हमें डिटेल क्लास जो होगी उसके अच्छे खासे नोट्स बना के रखने हैं, ताकि मात्र इस एग्जाम में नहीं, कहीं भी आपसे हिंदी व्याकरण के विषय में कुछ भी पूछा जाएगा तो आपके प्रश्न क्या होंगे, गलत नहीं होंगे। आपको अगर ये विषय, ये चार विषय सही से समझ में आ जाते हैं कि वाच्य क्या है, क्रिया क्या है, इसके प्रश्न कैसे पूछे जा रहे हैं, उसके अलावा संधि, संधि विच्छेद पहचाने कैसे, शब्द जब मिलते हैं तो क्या होता है, समास होती है या संधि होती है, ऐसे ही युग्म शब्द कैसे पहचानेंगे। इसके अलावा क्या है हमारे जो बहुत ही आसान वाले विषय हैं, आसान वाले विषय को क्या करना है, एक बार पढ़िए, उसके बाद उनके जो एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, उदाहरण जो हम रोज़ क्लास में देते हैं, आप उनको एक कॉपी में चाहे लिखते जाइए, चाहे बस मात्र पढ़ते रहें। अगर आप उदाहरण पढ़ेंगे तो भी आप बहुत आसानी से एग्जाम में वो प्रश्न सही करके आ सकते हैं। जैसे कि क्या हुआ, उपसर्ग है, पर्यायवाची शब्द है या, या विलोम शब्द है। इनका क्या है, मात्र आपको शब्द पढ़ने हैं, उनको सामान्य जीवन में भी आप लेकर आएंगे तो क्या होता है, हम शब्द हमेशा याद रख सकते हैं। ऐसे ही आगे देखेंगे, शब्द शुद्धि है, वाक्य शुद्धि है। अगर आपको कोई भी वाक्य गलत दिया जाता है, शब्द गलत दिया जाता है, दो से तीन बार पढ़ने से क्या होगा, आप मात्र वैसे ही देखकर बता सकते हैं, भले ही आपने ये टॉपिक्स ना पढ़े हों। तो हम क्या कर सकते हैं, इन विषय को मात्र एक बार पढ़िए, लेकिन इनका क्या करना है, उदाहरण बार बार पढ़ते रहना है, उसको चाहे लिखें, पढ़े या फिर एमसीक्यू के माध्यम से सॉल्व करते रहें। बहुत ज़्यादा नहीं, रोज मात्र अगर आप पाँच पाँच मुहावरे भी पढ़ेंगे तो भी क्या होता है, दिमाग में वो बैठ जाते हैं। मुहावरे से अगर आपके दो प्रश्न भी आ जाएं, तीन प्रश्न भी आ जाएं, तो क्या होगा, आपके वो प्रश्न एकदम गलत नहीं होंगे। ऐसे ही अगर आपके वाक्य शुद्धि से दो से तीन प्रश्न आ रहे हैं, हमें क्या करना है, वाक्य को दो से तीन बार पढ़ना है। प्रश्न आप सही से पढ़ रहे हैं, आपको पता चल जाता है कि अगर दिया है राम खाना खाता है, क्या ये वाक्य शुद्ध है? हमें लगता है हाँ शुद्ध है, लेकिन राम खाना खाती है, क्या हो जाता है, लिंग के आधार पर शब्द अशुद्ध हो जाता है। पढ़ने से ही आप जान सकते हैं क्या होगा, वाक्य शुद्ध है, शब्द शुद्ध है या नहीं शुद्ध है। इसलिए कोशिश करते रहें, बार बार हिंदी को पढ़ेंगे, प्रश्न पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। जितना आप यहाँ पर मेहनत करके जाएंगे उतना ही आपको एग्जाम में कम मेहनत करनी पड़ेगी।
यहाँ पर विषय पूरा करने से क्या होगा, एग्जाम में आप उन प्रश्नों की खोज पहले नहीं करेंगे जो आपको आते हैं, जो पहले हो जाएं। एक सिरे से प्रश्न उठाइए, बस उन प्रश्नों को छोड़िए जो आपको पढ़ने में समझ में नहीं आते हैं, और फिर सारे प्रश्न धीरे धीरे करके हल कीजिए। हिंदी एक बार पढ़ेंगे समझ में आएगी, अगर आपको उत्तर आता है तो भी एक बार प्रश्न दोबारा रिपीट करें, सही उत्तर पर टिक लगाएं और बहुत ज़्यादा पैनिक ना करें। बहुत ज़्यादा परेशान होने से भी क्या हो सकता है, आपके प्रश्न गलत हो सकते हैं। बाकी सारी जिम्मेदारी है हमारे ऊपर कि विषय कैसे डिटेल में पढ़ना है, विषय कैसे अच्छा पढ़ना है, कंटेंट कंटेंट कैसे आपका बेस्ट से बेस्ट हो। इसमें हम क्या करेंगे, हर टॉपिक जो आपका हार्ड है, जो इजी है, जैसे कि चाहे आप संधि लें, चाहे आप पर्यायवाची शब्द लें, हमने दोनों पे डिटेल क्लास की है, तो हमें डिटेल क्लास पढ़नी है। हमें क्या करना है, उसके उदाहरण उठाने हैं, उनको सॉल्व करते रहना है। और पहले तो हमें जानना है कि शब्द होते क्या हैं, इनकी आवश्यकता क्या पड़ती है, और उसके बाद हम सारे के सारे अपने विषय लेंगे, उन पर पाँच दस पाँच दस थोड़े से प्रश्न चाहे सॉल्व करते रहें, चाहे उनके एग्जाम्पल्स पढ़ें, जो भी आपको सबसे सही लगता है। इतना करने के बाद क्या होगा, आपको आपका टॉपिक आसान लगने लगेगा। जब आसान लगेगा तो हम कठिन प्रश्नों की तरफ चलेंगे, क्योंकि एग्जाम में तो आपके आसान प्रश्न भी पूछे जाते हैं। यहाँ आप बीच वाले प्रश्न करें, थोड़े कठिन थोड़े सरल, तो एग्जाम में क्या होगा, आपको प्रश्न देखते ही समझ में आ जाएगा और आप पूरे प्रश्न सही करके आएंगे। जी हाँ बच्चों, एकदम पॉसिबल होता है हिंदी में आपका पूर्ण मार्क्स लेकर आना। आपको लिखना तो है नहीं, कोई आपकी लिखावट के मार्क्स काटेगा, आपको सिर्फ टिक करना है। आप सही पढ़ें, सही से उत्तर दें तो आप पूर्ण मार्क्स लेकर आ सकते हैं। आपके सारे प्रश्न क्या होंगे, सही होंगे। सारे उत्तर ध्यान से पढ़ें, सारे ऑप्शन ध्यान से पढ़ें और एक बार क्रॉस चेक हमेशा करें अपने आंसर्स को कि क्या अगर आपके पास टाइम बच रहा है तो जिन विषय पर आपको कॉन्फिडेंस है उन्हें एक बार वापस देख लीजिए कि क्या आपने कहीं छोटी मोटी गलतियां तो नहीं कर दी है, गलती से आपने कहीं और टिक तो नहीं लगाया है। जो सामान्य गलतियां होती हैं अगर आप वो नहीं करते हैं तो विषय तो हम क्लास में पूरा करने वाले हैं, तो इससे डरने की एकदम ज़रूरत नहीं है बच्चों। हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम पचपन में से पचपन लेके आएँ। अरे इतना नहीं होगा तो भी हम बहुत ज़्यादा कम नहीं करेंगे, हम चौवन लेकर आएंगे, लेकिन चौवन पचपन के बीच में रहेंगे। इतना आसान है हिंदी का विषय हमारा। अगर आप सही से पढ़ लेंगे, सारे आपके क्या होंगे, सारे टॉपिक्स, सारे विषय, पूरा का पूरा आपका सिलेबस आराम से कवर हो जाएगा। क्योंकि सिलेबस क्या है, छोटा सा है, छह चीज़ें यहाँ पर, बाकी पांच यहाँ पर, ठीक है। अगर आप इन दोनों को साथ में कर देते हैं तो क्या करना है, बस पढ़ते रहना है, उन्हें सॉल्व करते रहना है, उदाहरण हमेशा दिमाग में रखने हैं। और जितने भी ये टॉपिक्स हैं इनका बच्चों एक छोटी सी चीज़ क्या करनी है, हमें सबकी जो छोटी परिभाषा होती है, बहुत बड़ी नहीं, तीन चार लाइन वाली नहीं, एक छोटी सी परिभाषा कि संधि क्या होती है। संधि है दो वर्णों का मेल। हम जानते हैं संधि दो शब्दों के दो वर्णों का मेल है, लेकिन हमें एक छोटी परिभाषा याद रखनी है। तो हमेशा हर टॉपिक की, हर विषय की एक छोटी परिभाषा दिमाग में रखें, क्योंकि आपके एग्जाम में क्या पूछेगा वो, बहुत से विषयों के तो आपसे ये पूछ लेता है कि चलिए ये शब्द शुद्ध है या नहीं, ये वाक्य शुद्ध है या नहीं, लेकिन बहुत से विषय के वो आपसे परिभाषा पूछ लेता है कि बताइए कौन से दो विशेषण के साथ मिलकर कौन सा समास बनता है, कौन से समास में दो शब्द हैं दोनों पूर्ण होते हैं। तो आप अगर परिभाषा पढ़ते हैं तो वो प्रश्न आप गलत नहीं करेंगे। ये हुई हमारी पूरी तरह से प्लानिंग कि हमें क्या करना है, हमें एग्जाम में क्या-क्या चीज़ें करनी है और क्या-क्या नहीं करना, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। बाकी हम क्लास में डिटेल में पढ़ते रहेंगे। तो चलिए बच्चों क्लास में मिलते हैं। बाकी अपना ध्यान रखिए, हिंदी पढ़ते रहिए, हिंदी से प्रेम बनाए रखिए, आपके सच में सारे के सारे प्रश्न सही होने वाले हैं। ध्यान रखिए बच्चों, नमस्कार।